सभी को नमस्कार। 5 मिनट की जादुई क्लास की दोबारा से शुरुआत हो रही है गणतंत्र दिवस के ऊपर। तो आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। और 5 मिनट की जादुई क्लास जिससे जितने भी एग्जाम होते थे खूब सारे क्वेश्चन हमें देखने को मिलते और ये 5 मिनट में हम कुछ ना कुछ 5-7 क्वेश्चन याद भी करते। तो एक पर्सन उसके साथ खूब सारे उसी से जुड़े हुए क्वेश्चन हम याद करेंगे। तो वीडियो आपको अच्छा लगेगा ही लगेगा, इसलिए आप अपने ग्रुप में वीडियो को शेयर कर देना। और दूसरी बात ये, जो भी मैं अंत में क्वेश्चन आपसे पूछूं उस क्वेश्चन से जोड़कर अगर आप कुछ और बढ़िया बेहतरीन लिखते हो कमेंट में, तो आप ये मानिए कि जो भी बेहतरीन कमेंट होगा जिसको हम सेलेक्ट करेंगे उससे एक कोर्स फ्री रहेगा। जो उसकी इच्छा हो वो कोर्स वो ले सकता है। हर दिन कभी कोर्स, कभी टेस्ट सीरीज, कभी बुक, ये ऑफर हम निकालते रहेंगे हर दिन। बस आपको ये वीडियो अच्छी तरीके से देखना है, याद करना है। जो प्रश्न पूछा जाए उसका आंसर सबसे पहले देने की कोशिश करना और बढ़िया डिटेल में देने की कोशिश करना। करें शुरू। तो आज का टॉपिक है राजस्थान। तो राजस्थान के लिए सर्वप्रथम राजपुताना शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया? James Tod, George Thomas, George Abraham Grierson या पैट्रिक लॉरेंस। देखिए, राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपूताना शब्द, तो याद रहे कि जेम्स टोड ने सबसे पहले 1829 में the Annals and Antiquities of Rajasthan में सबसे पहले राजस्थान के लिए रजवाड़ा, राजथान या राजस्थान शब्द का प्रयोग किया था। किस शब्द का प्रयोग किया था? राजस्थान शब्द का प्रयोग जेम्स टोड ने किया। लेकिन जो राजपुताना नाम है वो दिया था जॉर्ज थॉमस ने। तो राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग 1800 ईस्वी में, 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग किया। दो पर्सन फिक्स है, या तो वो पूछता है राजस्थान को राजस्थान नाम किसने दिया, तो जेम्स टोड ने दिया, 1829 में दिया। राजस्थान को राजपुताना नाम किसने दिया, तो जॉर्ज थॉमस ने दिया था, 1800 ईस्वी में दिया था। या वो पूछता है कि राजस्थानी भाषा बोलियों के लिए सबसे पहले राजस्थानी शब्द का प्रयोग, राजस्थानी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो राजस्थानी शब्द का प्रयोग किया था जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने। पैट्रिक लॉरेंस कौन था? 1857 की क्रांति के समय AGG था। 1857 की क्रांति के समय, क्रांति के समय AGG agent to governor general कौन था? Patrick Lawrence। तो चार बातें याद की है हमने। क्रांति चलो अलग क्वेश्चन हो गया। राजस्थान को राजस्थान नाम जेम्स टोड, राजपुताना नाम जॉर्ज थॉमस, राजस्थानी भाषा बोलियों के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन। आप सब जानते होंगे कि सबसे पहले क्या हुआ था कि 1800 जो राजस्थान शब्द है ना, इसका एक थोड़ा सा और इस बात को समझना कि ये जो राजस्थान शब्द है, अगर हम इसकी बात करें तो इस शब्द का प्रयोग सबसे पहली बार 1829 में हुआ था। और किसने किया था? 1829 में जेम्स टोड ने किया। उसके बाद 117 साल बाद 1946 में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दूसरी बार इस शब्द का प्रयोग किया था। 1946 में किसने किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। फिर कहते हैं 4 साल बाद, मतलब 1950, अगर हम पूरा बोलें तो 26 जनवरी 1950 में जो सबसे पहले राजपुताना नाम दिया था ना, उस राजपुताना का नाम बदलकर, पुताना का नाम बदलकर क्या रख दिया? राजस्थान। प्रश्न यहां से भी और बनता है कि जो सबसे पहले राजपुताना नाम दिया था जॉर्ज थॉमस ने 1800 में, उसका नाम बदलकर राजस्थान कब रखा? तो हम कहेंगे 26 जनवरी 1950 में रखा। और इसी समय राजस्थान को ख श्रेणी, कल को ख पूछे, ब पूछे या बी श्रेणी में शामिल कर दिया।
तो ये एक छोटा सा कंसेप्ट है राजस्थान का। <clears throat> राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द जॉर्ज थॉमस ने दिया था। इस शब्द का नाम राजस्थान, हालांकि राजस्थान नाम तो जेम्स टॉड ने 1829 में दे दिया, लेकिन ये राजपूताना से जो राजस्थान बना था ना, ये बना था कब? 26 जनवरी 1950 को। तो राजपूताना से बदलकर राजस्थान बना और राजस्थान को ख, ब या बी श्रेणी का दर्जा मिला। अब जब हम इतनी बातें कर ही रहे हैं तो इसके साथ 4 प्रश्न और याद करो। एक पूछा जाता है कि 30 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो याद रखिए 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। 30 मार्च को राजस्थान दिवस। 1 नवंबर को राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। 1 नवंबर को राजस्थान स्थापना दिवस मनाया जाता है। 21 फरवरी को राजस्थानी भाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है। राजस्थानी भाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये 3 प्रश्न भी आप याद रखो। 17 दिसंबर को निरोगी राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये सब एक ही बात से जुड़े हुए हैं और वो है अपना राजस्थान। तो अब आपसे पूछ रहा है कोई कि राजस्थान के लिए सबसे पहले राजपुताना शब्द का प्रयोग तो 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने किया। 1829 में जेम्स टोड ने राजस्थान के लिए सबसे पहले राजस्थान शब्द का प्रयोग किया था the Annals and Antiquities of Rajasthan में। और 1946 में 117 साल बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दूसरी बार राजस्थान शब्द का प्रयोग किया और 4 साल बाद 26 जनवरी 1950 को राजपुताना जो जॉर्ज थॉमस ने नाम दिया बदलकर राजस्थान नाम रख दिया और राजस्थान को ख, ब या बी श्रेणी में शामिल किया गया। अब बात करते हैं कि राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है, तो 30 मार्च। 1 नवंबर को राजस्थान स्थापना दिवस, 21 फरवरी को राजस्थानी भाषा दिवस। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और अब तैयार हो जाइए आप अपने क्वेश्चन के लिए, जिसका आंसर आप लाइव चैट में नहीं मेन कमेंट बॉक्स में दोगे, और जो मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं उसके ऊपर बेहतरीन डिटेल लिखेगा, उसके लिए एक कोर्स फ्री रहेगा। कब बताया जाएगा? नेक्स्ट वीडियो के अंदर। क्वेश्चन है, जयपुर का वास्तुकार कौन है?
जयपुर का वास्तुकार कौन है? और इसका आंसर आप लाइव चैट में नहीं, मेन कमेंट बॉक्स में दोगे। और यदि संकल्प से आप जुड़ना चाहते हैं तो ये संकल्प की सभी पुस्तकें मार्केट में उपलब्ध है और ये ऑफलाइन ऑनलाइन कोर्स शुरू है, आपका मोस्ट welcome रहेगा। और ऑफर का फायदा जरूर उठाइए, क्योंकि आज के दिन ऑफर में सभी कोर्स, कोई भी कोर्स लेना चाहे मात्र 999 में उपलब्ध है। तो ज्यादा से ज्यादा ग्रुप में वीडियो को शेयर करिए। जय हिंद, जय भारत।